हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है Radha Ka Ghar. यहाँ श्याम छत पर चढ़ गया है, इसलिए सोनम और चंदा उसे उतार रही हैं। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। अरे श्याम आखिर ऊपर कैसे चढ़ गया? और देखो ना सीढ़ी भी उसने नीचे गिरा दिया है, पूरा टूट गया है। अब हम क्या करें आखिर? अरे श्याम आखिर तुम ऊपर कैसे चढ़ गए? अब हम कैसे उतारे इस लड़के को? कितना मस्तीखोर है ये लड़का। और यह श्याम डर के मारे रो रहा होता है। अरे सोनम देखो ना श्याम कितना रो रहा है बेचारा, सीढ़ी भी नीचे गिरकर टूट गई है, आखिर हम उसे कैसे उतारे? और देखो ना राधा भी अभी तक सो रही है। अच्छा एक काम करो, जाकर राधा को जगा दो। चलो अब जाओ जल्दी से। अच्छा ठीक है मम्मी, मैं जाती हूँ, राधा आंटी को जगाती हूँ। अरे भाई राधा जल्दी जागो, देखो ना श्याम छत पर चढ़ गया है। श्याम तुम चिंता मत करना। और यहाँ श्याम बहुत ही ज्यादा डरा हुआ होता है। अरे श्याम बेटा इतने किनारे मत आओ वरना तुम गिर जाओगे। अरे अब मैं क्या करूं, मुझे बहुत ही ज्यादा चिंता हो रही है। अगर श्याम गिर गया तो उसे बहुत ही ज्यादा चोट लग जाएगी। और यहाँ सोनम राधा को जगा रही होती है। राधा आंटी, राधा आंटी उठिए जल्दी से। अरे अरे ये तो सोनम की आवाज है। हो अरे क्या हुआ सोनम बेटा, तुम इतनी सुबह सुबह यहाँ पर? अरे ये क्या दीदी भी है? अरे हाँ राधा वो सब छोड़ो, देखो ना श्याम छत पर चढ़ गया है और सीढ़ी भी नीचे गिरकर टूटी हुई है। क्या श्याम? वो तो यहीं पर लेटा। अरे अरे ये क्या, श्याम कहाँ पर है? अरे श्याम, अरे लड़का भी ना कभी भी शांत नहीं बैठ सकता है। अरे अरे श्याम तुम कैसे चढ़ गए बेटा ऊपर? अब मैं कैसे उतारूं इस लड़के को, सीढ़ी भी तो नहीं है। तुम बिल्कुल भी मत हिलना, ठीक है ना श्याम, वरना तुम गिर जाओगे। अरे दीदी अब मैं क्या करूं, कैसे उतारूं श्याम को? अरे राधा मुझे भी नहीं पता, देखो ना अच्छा वो मैं और सोनम यहाँ से गुजर रहे थे तो देख लिया श्याम को, वरना कुछ भी हो जाता। अरे मम्मी देखिए ना सीढ़ी तो बिल्कुल से टूट गई है, इसको तो हम जोड़ भी नहीं सकते हैं। अब हम श्याम को कैसे उतारे, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा राधा आंटी आपके पास दूसरी सीढ़ी नहीं है क्या? अरे सोनम नहीं है दूसरी सीढ़ी। अरे इसकी तो हालत बहुत ही ज्यादा खराब हो गई है, अब मैं क्या करूँ, कुछ नहीं समझ में आ रहा है। श्याम, अरे राधा हमको कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा जल्दी से जल्दी, वरना देखो ना श्याम उतरने की कोशिश कर रहा है, अगर वो गिर जाएगा तो क्या होगा। और यह श्याम जोरों जोरों से रो रहा होता है। अरे श्याम मत हिलो, मत हिलो बेटा, वरना तुम गिर जाओगे। अरे ये लड़का पता नहीं हमारी बात समझ भी रहा है या नहीं। श्याम मत हिलो वहां से। अरे हाँ राधा, वैसे कृष्णा कहाँ पर है, दिखाई नहीं दे रहा है, वो तो आसानी से श्याम को उतार लेगा। अरे दीदी मैं क्या बोलूं, श्याम के पापा तो कल रात को ही शहर चले गए थे, उनको तो आने में बहुत ही ज्यादा टाइम लगने वाला है। अरे हाँ राधा, तो अब हम आखिर क्या करें, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है।
अरे अरे हाँ, मुझे बहुत ही अच्छा आइडिया आया है। क्या क्या सोनम बेटा, क्या आइडिया है, जल्दी बताओ। अरे हाँ सोनम बताओ जल्दी। अच्छा मम्मी, हम सब चादर लेकर नीचे खड़े हो जाते हैं और श्याम को उस पर कूदने के लिए बोलेंगे, तब तो वो सही सलामत नीचे उतर जाएगा। कैसा है आइडिया, चलिए यही करना पड़ेगा। अरे सोनम, अगर कोई ऊंच नीच हो गई तो? अरे राधा, आप क्या कर सकते हैं, हमें यही करना पड़ेगा और हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। अगर श्याम का पैर और फिसल गया तो क्या करेंगे? चलो राधा जल्दी से चादर लेकर आओ। अच्छा श्याम, अब तुम चिंता मत करो, ठीक है ना, अब तुम जल्दी ही सही सलामत नीचे उतर जाओगे, हम तुम्हें उतार लेंगे अच्छे से। और यहाँ राधा और चंदा चादर लेकर खड़े हो जाती हैं। अरे अरे ध्यान से राधा, थोड़ा यहाँ, हाँ थोड़ा यहाँ पर हो जाते हैं। अरे हाँ यहाँ पर ठीक है। अच्छा श्याम बेटा देखो, तुम्हें इस पर कूदना है, ठीक है ना, फिर तुम नीचे उतर जाओगे। चलो अब इसके ऊपर कूदो अच्छे से। अरे हाँ श्याम, इसके ऊपर कूद जाओ। और यहाँ श्याम को डर लग रहा होता है। अरे आखिर लड़का कर क्या रहा है, आखिर वो कूद क्यों नहीं रहा है? वैसे तो हमेशा उछलता कूदता रहता है। चलो मैं भी जाती हूँ, मदद करती हूँ राधा आंटी और मम्मी की, मैं भी आ रही हूँ। चलो श्याम देखो मैंने भी पकड़ लिया, अब तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, कूदो जल्दी से। और यहाँ श्याम डरते डराते आखिर नीचे कूद ही जाता है। अरे वाह श्याम, तुमने तो कमाल कर दिया। <laughs> अरे वाह, चलो अच्छा है कि श्याम को कुछ नहीं हुआ, सही सलामत वो नीचे उतर गया। अरे चलो अच्छा है कि श्याम को चोट नहीं लगी। अरे सोनम, तुम्हारा बहुत ही ज्यादा शुक्रिया इतना अच्छा आइडिया देने के लिए। श्याम बेटा तुम ठीक तो हो ना, तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी? चलो इसे नीचे उतारते हैं। चलो अच्छा है, अंत भला तो सब भला। लेकिन हाँ श्याम, अब ऐसी गलती मत करना कभी। और यहाँ श्याम जोर जोर से हंसने लगता है।
बाबा।
अरे ये लड़का भी ना, चलो आ जाओ मेरे पास, अब मेरे से कहीं पर भी दूर मत जाना, मुझे बहुत ही ज्यादा डर लगने लगता है। तुम्हें पता है ना श्याम बेटा, तुम्हारे पापा आएंगे तो तुम्हारी शिकायत करनी ही पड़ेगी। हाँ इस लड़के की शिकायत करनी ही होगी। <laughs> वैसे राधा शुक्र है कि हमने श्याम की रोने की आवाज सुन ली थी, वरना पता नहीं आज क्या हो जाता। हाँ श्याम देखो, मैंने तुम्हारी जान बचाई है आज। अरे राधा लेकिन देखो तुम्हारी सीढ़ी तो पूरी टूट गई, अब ये कोई भी काम की नहीं रह गई। और फिर यहाँ कृष्णा घर आ जाता है। अरे लेकिन ये क्या, ये कृष्णा के साथ कौन है? अच्छा अंजलि जी आप चिंता मत करना, ठीक है ना, अब आप बिल्कुल सेफ हैं। अरे कृष्णा लेकिन तुम्हारी पत्नी का क्या? आप चिंता मत कीजिए, राधा समझ जाएगी। अगली बार ऐसा मत। अरे अरे ये क्या, कृष्णा अंकल तो आ गए। राधा आंटी देखिए कृष्णा अंकल आ गए। अरे लेकिन वो कौन है? अरे राधा हाँ सोनम सही बोल रही है, ये लड़की कौन है? अरे कहीं कृष्णा ने दूसरी शादी तो नहीं कर ली है? अरे क्या दीदी आप भी ना। अरे वाह श्याम के पापा आप आ गए, बहुत ही जल्दी आ गए। लेकिन ये कौन है आपके साथ? अरे अरे हाँ राधा मैं आ गया। अरे हाँ श्याम के पापा वो तो है, लेकिन ये कौन है आपके साथ? और ये शादी का जोड़ा वरमाला ये सब क्या है श्याम के पापा, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। बताइए ना आखिर ये सब चल क्या रहा है, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। अरे मुझे तो लगता है कृष्णा अंकल ने दूसरी शादी कर ली। अरे सोनम चुप हो जाइए, सब क्या बोल रही हो तुम, चुप बैठो।
अरे श्याम के पापा ऐसे चुप मत खड़े रहिए, बोलिए ना क्या बात है। अरे अब मैं राधा को कैसे बताऊं, कहीं वो गुंडे आस पास ही ना वो सुन लेंगे तो बहुत ही बड़ा खतरा हो जाएगा। मुझे राधा से झूठ ही बोलना पड़ेगा। अरे देखो वो लड़का इस लड़की को यहीं घर में लाया है। चलो अब हमको देखना पड़ेगा कि सच में ये औरत इसकी पत्नी है या नहीं। पता नहीं, मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है। चलो हमको देखना पड़ेगा अच्छे से। अरे अरे हाँ राधा, मैंने दूसरी शादी कर ली है। क्या? श्याम के पापा बोल दीजिए कि सब झूठ है, ऐसा नहीं हो सकता है। आह, अरे अरे राधा संभाल कर, कृष्णा मजाक कर रहा है, तुम क्यों इतना चिंता कर रही हो? अरे राधा क्या हुआ? अरे कृष्णा मैं बोल रही हूँ ना, ऐसा मत कीजिए, आपने झूठ क्यों बोला? अरे मेरे पास इसके अलावा और कोई भी चारा नहीं था, वो गुंडे जरूर हमारे आसपास ही होंगे, हमें कुछ दिन तक ये झूठ बोलना ही पड़ेगा राधा से। अरे कृष्णा लेकिन राधा की हालत तो देखो। अरे कृष्णा ये सब तुम क्या कर रहे हो? देखो राधा की हालत खराब हो रही है, उसे बोलो कि तुम मजाक कर रहे हो। अरे अरे चंदा जी मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये बात सच है, मैंने दूसरी शादी कर ली है अंजलि से। अरे नहीं कृष्णा तुम क्यों झूठ बोल रहे हो आखिर? देखो राधा की हालत कैसी हो रही है, तुम मजाक मत करो अब। अरे श्याम ये सब क्या हो रहा है? अंकल ने लगता है दूसरी शादी कर ली है, अब राधा आंटी का क्या होगा? हमें कुछ करना होगा।
बाबा।
अरे श्याम तुम हंस क्यों रहे हो? कितने बेशरम हो, चुप हो जाओ। अरे श्याम के पापा आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? मुझे आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, मेरे नजरों से दूर हो जाइए, आप जाइए यहाँ से। अरे अरे दादा संभालो अपने आप को, मैं सब सही कर दूंगा, मैं सच बोल रहा हूँ, संभालो अपने आप को। अरे मुझसे दूर हो जाइए श्याम के पापा, मुझसे बात मत कीजिए आप। अरे राधा मैं सब बता दूंगा तुम्हें बाद में कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, संभालो अपने आप को पहले। आपने मुझे बहुत ही बड़ा धोखा दिया है, अगर आपने मुझे पहले ही बता दिया होता तो मैं आपको छोड़कर चली जाती, लेकिन आपने ऐसा क्यों किया? अरे राधा मेरी बात तो सुनो। नहीं मुझे कुछ भी नहीं सुनना है, आप बस यहाँ से चली जाइए अपनी पत्नी को लेकर, लेकिन आप मुझे जरूर बता देना कि मेरी गलती क्या थी आखिर। अरे राधा तुम समझती क्यों नहीं हो आखिर? मैं बता दूंगा तुम्हें बाद में कि मैं आखिर ऐसा क्यों कर रहा हूँ, मेरी बात तो सुन लो एक बार। आप चले जाइए यहाँ से, चले जाइए। अरे अरे राधा मेरी बात सुनो। अरे लगता है राधा मेरी बात नहीं सुनेगी। राधा अभी होश में नहीं है, वो कुछ भी बोल रही है, बहुत ही ज्यादा रिएक्ट कर रही है, मुझे भी उसे नहीं समझाना है कुछ भी। अरे कृष्णा गलती आपकी है, आप राधा को सब सच बता दीजिए, देखिए ना उसकी हालत बहुत ही खराब है। अरे लेकिन अंजलि आप देख रही है ना, राधा मेरा कुछ भी बात नहीं सुन रही है। अरे ये सब मेरी वजह से हो रहा है, इन दोनों में झगड़ा हो गया, मैं क्या करूं? मेरी बहुत ही बड़ी मजबूरी है, वरना मैं यहाँ से अभी चली जाऊं, इन लोगों को परेशान ना करूं, मैं क्या करूं? अरे कृष्णा अंकल तो कुछ ना कुछ बताना चाह रहे हैं राधा आंटी को। अरे राधा शांत हो जाओ, शांति से काम लो, देखो कृष्णा तुम्हें कुछ बताना चाह रहा है, सुन लो अच्छे से पहले।
अरे नहीं दीदी, मुझे कुछ भी नहीं सुनना है। अब आखिर क्या रह गया है सुनना सुनाना? मुझे बस जाना है यहाँ से, या तो वो मुझसे दूर हो जाए, वरना मैं ही चले जाऊंगी अपने बच्चे को लेकर ये घर छोड़कर। मुझे नहीं रहना है यहाँ पर। अरे राधा शांत हो जाओ, ये सब क्या बोल रही हो तुम, अनाप शनाप चुप हो जाओ। अरे राधा बहुत ही ज्यादा ओवर एक्टिंग कर रही है। ठीक है, तुमको जहाँ पर जाना है चली जाओ, तुम मेरी बात नहीं सुन रही हो, मैं अब क्या ही कर सकता हूँ। तुम्हें जहाँ जाना है चले जाओ, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। अरे आखिर अंकल ये क्या बोल रहे हैं राधा आंटी को? राधा आंटी तो बहुत ही गुस्से में वो घर छोड़कर चली जाएंगी। अरे अरे श्याम के पापा, मैं ओवर एक्टिंग कर रही हूँ। ठीक है ऐसा है तो अब मैं नहीं रुकना चाहूंगी यहाँ पर एक क्षण भी नहीं, मैं जा रही हूँ यहाँ से। आपने सुना ना दीदी, अब मैं यहाँ पर नहीं रुकना चाहूंगी, मैं जा रही हूँ। राधा राधा रुक जाओ, मत करो ऐसा, कुछ मत करो। दीदी मुझे छोड़ दीजिए, मुझे जाने दीजिए। अरे अरे राधा, अरे मैं क्या कर सकता हूँ? ठीक है राधा, तुम्हें जहाँ जाना है जाओ, मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं रोकूंगा। दोस्तों हमारे आगे की कहानी देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching this video.